महेंद्रगढ़ जिले के अंदर आज सर्व समाज मंच हुआ एकत्रित। जिले के अंदर बहुत सी समस्याओं को लेकर एक प्रतिनिधि मंडल द्वारा मीटिंग का आयोजन किया गया। इस मीटिंग में जिले से संबंधित मुद्दों पर गहन बातचीत की गई। महेंद्रगढ़ जिले में सड़कों, पानी, बिजली की व्यवस्था को लेकर सर्व समाज ने बड़ी हुंकार भरी है। मंच की अध्यक्षता करते हुए राधेश्याम गोमला जी ने बताया कि लंबे समय से कोरोना को लेकर काम नहीं हो पा रहा था, लेकिन अब सुचारू रूप से काम किया जाएगा और जनता की समस्याएं सुलझाई जाएंगी। मीटिंग की गई, मुद्दों पर गहन अध्ययन हुआ और मीडिया कर्मियों ने भी बताया कि स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को लेकर बहुत बुरा हाल है महेंद्रगढ़ जिले का। अगले मीटिंग रखी गई है गांव बागोत में। देखते हैं क्या होता है। क्या ये मंच महेंद्रगढ़ जिले की मूलभूत सुविधाओं के बारे में लड़ेगा? देखना होगा।
2020।
राजनीतिक पृष्ठभूमि पर कार्य होगा या जनहित के मुद्दों पर कार्य होगा।
उस मीटिंग में आरओ का चर्चा भी चली थी और उसके सर्व समाज मंच के बैनर तले जो ये आज मीटिंग की गई है, इसका मुख्य उद्देश्य ये रहा कि ज़िले में ऐसी अनेक समस्याएं हैं जिन पर अभियान चलाने की आवश्यकता है और सरकार को जगाने की आवश्यकता है, सरकार का ध्यान आकर्षित करने की आवश्यकता है।
देखते रहें इंडिया न्यूज़ 16।
जैसे जिला महेंद्रगढ़ और रेवाड़ी और इसके साथ लगता दादरी और भिवानी का भी कुछ क्षेत्र पानी की किल्लत से दशकों से रहा है, जूझ रहा है, लेकिन अभी तक इस समस्या का समाधान नहीं हो पाया है। बीच में सर्व समाज मंच के द्वारा, हमारे संगठन के द्वारा एक अभियान चला गया था, जिसके परिणाम स्वरूप आंशिक रूप से कुछ पानी आया, लेकिन वो पानी जो हमें समुचित हमारा समान अधिकार मिलना चाहिए, वो समान अधिकार हमें प्राप्त नहीं हुआ है। वो ऊंट के मुंह में जीरे के समान है। इसका उदाहरण है, प्रत्यक्ष रूप से उदाहरण है कि जो भूजल स्तर 6 साल पहले 1300 फीट गहरा था, आज वो भूजल स्तर 1500 फीट गहरा चला गया है। तो अगर नीचे गया तो इसका सीधा सीधा अर्थ यही है कि समाधान नहीं हुआ है। इस पानी के समाधान को सही रूप में क्रियान्वित करने के लिए सरकार से निवेदन करेंगे और अगर आवश्यकता पड़ी तो आंदोलन का भी रूप किया जा सकता है।
हम चाहते हैं कि प्रदेश में जितना नदियों का पानी आ रहा है वर्तमान में, उस वर्तमान में आए हुए पानी को समान रूप से, समुचित रूप से वितरित किया जाए। तीनों जिलों को रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, भिवानी, दादरी, गुड़गांव तक इन दक्षिणी हरियाणा के जिलों को भी उतना ही पानी मिलना चाहिए जितना हरियाणा के अन्य जिलों को मिल रहा है। और अब तक जो हमारे पानी की कमी रही है, जो अब तक नहीं मिला, उसकी भी पूर्ति की जानी चाहिए। देखिए, उत्तरी हरियाणा में काफ़ी क्षेत्र में सेम की स्थिति है पानी की अधिकता के कारण, और दक्षिणी हरियाणा में सूखे के कारण बड़ी विकट स्थिति है। तो ये सोचने का विषय है कि जब एक ही राज्य में एक हिस्से में पानी से लोग डूब रहे हैं और उसी राज्य का एक हिस्सा पानी के सूखेपन से त्रस्त है, तो ये अन्याय क्यों? आप बराबर बराबर बंटवारा कर दीजिए, समान रूप से वितरण हो जाएगा। दूसरा मुद्दा, आज की मीटिंग में जो समस्या उठ के आई, जिले में स्वास्थ्य विभाग की बेहद लचर व्यवस्था है। अगर सभी अस्पतालों का आकलन किया जाए तो जिला भर में नारनौल अस्पताल को छोड़ के कोई भी अस्पताल ऐसा नहीं है जिसमें स्टाफ की पूर्ति हो या जो उपकरण है वो अच्छे ढंग से काम कर रहे हो। साथ साथ साथियों ने बिजली की समस्या भी सामने रखी। जो पैट उपकरण है, पैट सिस्टम के उपकरण है, वो उपकरण गांव की ढाणियों में अभी तक नहीं पहुंच पाए हैं। तो आपके माध्यम से हम चाहते हैं, हमारा संगठन चाहता है कि वो ढाणियों तक पैट सिस्टम भी पहुंचाया जाए। इसके साथ साथ एक मुद्दा ये भी उठा कि जो पटीकरा में आयुर्वेदिक कॉलेज है, वो कॉलेज की बिल्डिंग तो बना दी, लेकिन वहाँ अभी तक क्लासेज नहीं लगी हैं। आज की मीटिंग में एक बड़ा महत्वपूर्ण बात सामने उठकर आई कि महेंद्रगढ़ जो हमारा जिले का महत्वपूर्ण कस्बा है, इस कस्बे की समस्त सड़कें टूटी हुई हैं, जिसके कारण पूरा जिला, पूरा शहर अस्त व्यस्त है और लोग बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो हमारा संगठन चाहेगा कि सरकार इस पर ध्यान दे और अगली मीटिंग अगले इतवार को बागोत गांव में रखी गई है। बागोत गांव में रखने के पीछे एक मकसद रहा है कि बागोत आज का नहीं, वैदिक काल का एक बहुत ही महत्वपूर्ण गांव रहा है। ऋषि पिपलाद की तपस्या स्थली रहा है बागोत गांव। और अगर पैतृक गांव की बात करी जाए तो ऋषि अष्टावक्र का पैतृक गांव है बागोत, ऋषि कहोड़ का पैतृक गांव रहा है बागोत। और यहाँ का जो चमत्कारी शिवलिंग है, बताते हैं उस शिवलिंग का अभी तक कोई अंत का पता नहीं चल पाया है और इतना चमत्कारिक है जितने और जो ज्योतिर्लिंग है उनकी तरह प्रभावशाली और चमत्कारी शिवलिंग है। तो ऐसे पर्यटन स्थल, ऐसे ऐतिहासिक और वैदिक काल के जगह को पर्यटन स्थल का रूप दिया जाना चाहिए। शाणा गांव भी पर्यटन स्थल के रूप में बनाया जाना चाहिए। वो ऋषि उद्दालक का आश्रम जहाँ पे रहा, जहाँ पे अष्टावक्र ने शिक्षा प्राप्त की। तो इतने जो हमारे पास जैसे च्यवन ऋषि का ढोसी है, ढोसी के पर्यटन स्थल के रूप में जो प्रशासन प्रयास कर रहा है, प्रशासन से हम मांग करेंगे कि इन दोनों गांवों की कोई पर्यटन स्थल के रूप में बनाया जाए। अगले इतवार को निर्णय लिया गया है कि मंच में सदस्यों में से कमेटियां बनाई जाएंगी और संबंधित विभागों से मिलके इनको क्रियान्वयन करने के लिए, समस्याओं का समाधान करने के लिए वो व्यक्तिगत रूप से मिलेंगे। एक जिले में ब्लड बैंक बनाए जाने की भी मांग उठी है और हमारा संगठन चाहेगा कि जिले में एक ब्लड बैंक बनाया जाए ताकि विकट स्थिति में खून की कमी का सामना ना करना।